हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Knowledge Point 02 में। आज हम बात करेंगे मुर्गियों का इम्यून सिस्टम बढ़ाने के कुछ देसी और असरदार नुस्खों के बारे में। उससे पहले आपको ये जानना होगा कि इम्यून सिस्टम किसे कहते हैं। प्राकृतिक ने हमारे अंदर, हर जीव के अंदर एक प्रतिरक्षी तंत्र दिया है जो हमें रोगों से लड़ने में मदद करता है। अगर हमारा प्रतिरक्षी तंत्र यानी इम्यून सिस्टम ज़्यादा डेवलप और मजबूत है तो हमारे ऊपर रोग जल्दी से असर नहीं करते। हर उस जीव को, चाहे वो मुर्गी हो, बकरी हो, भैंस हो, गाय हो, मनुष्य हो, जिसका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है उस पर रोग जल्दी से असर कर जाते हैं, उसको रोग जल्दी से प्रभावित कर जाते हैं। लेकिन अगर आपका इम्यून सिस्टम डेवलप है, आपके मुर्गियों का इम्यून सिस्टम डेवलप है, तो उन पर रोग असर ही नहीं करेगा। उनके अंदर रोगों से लड़ने की क्षमता होगी जिससे कि वो रोगों से सुरक्षित रहेंगी। तो बात करते हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी मुर्गियां स्वस्थ और तंदुरुस्त रहें तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं।
सबसे पहले जानते हैं कि हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो इसके लिए जो ज़रूरत होने वाली है वह है लहसुन का पाउडर 50 ग्राम, हल्दी 30 ग्राम, अदरक पाउडर 20 ग्राम, नीम का पाउडर 20 ग्राम, तुलसी का पाउडर 20 ग्राम। अब इन सभी सामग्रियों को एक साथ मिलाकर एक पाउडर तैयार कर लें। फ्रेंड, हम बात करते हैं कि जिन चीज़ों का हम प्रयोग करने वाले हैं इनके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहला चीज़, हमने 50 ग्राम जो लहसुन का पाउडर लिया है। लहसुन का जो गुण होता है वो एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल होता है, यानी इसमें बैक्टीरिया से और वायरस से लड़ने के गुण होते हैं। फिर आता है दूसरे नंबर पर हमारा हल्दी। हल्दी एक बहुत ही प्रभावशाली और शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जिसकी वजह से ये भी रोगों से लड़ने में मदद करता है। इसके बाद आता है हमारा अदरक।
एक अदरक
नेचुरल एंटी माइक्रोबियल गुण रखने वाला चीज़ है, एक प्राकृतिक की देन है जिसको एक मसाले के रूप में प्राकृतिक ने हमें दिया है। इसमें एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं। इसके बाद आता है नीम। नीम के पाउडर को भी हम मिलाते हैं तो नीम जो है ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाला बहुत अच्छा प्राकृतिक उपाय है। इसके अलावा तुलसी, तुलसी क्या करता है, हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया इम्यून सिस्टम किसे कहते हैं। इम्यून सिस्टम कहते हैं कि रोगों से लड़ने के जो हमारे अंदर प्रतिरक्षा तंत्र है उसे ही कहते हैं इम्यून सिस्टम। चलिए आप जानते हैं कि इसे कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। सभी सामग्री को अच्छी तरह से मिलाएं। इस मिश्रण को मुर्गियों के खाने में प्रति एक किलो खाने में 10 ग्राम का मिश्रण प्रयोग करें। यह मिश्रण मुर्गियों को सप्ताह में दो से तीन दिन अवश्य दें। दोस्तों, इस फार्मूले का नियमित उपयोग करने से आपकी मुर्गियों की सेहत में सुधार होगा और उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी। तो फ्रेंड, ये थे कुछ देसी नुस्खे जो आपकी मुर्गियों की इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमारे चैनल Knowledge point 02 को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो आपको समय से मिल सकें। धन्यवाद।